नमस्कार व्यूअर्स, स्वागत है आपका INDIA FRESH STORES के यूट्यूब चैनल में। और आज हम बात करने वाले हैं एक और इंटरेस्टिंग fruits की, जो कि है watermelon. इसको हिंदी में तरबूज या फिर कलिंगर भी कहा जाता है। तो चलिए व्यूअर्स शुरू करते हैं। आइए सबसे पहले बात करते हैं कि इंडिया में जो तरबूज का प्रोडक्शन है वो किन स्टेट्स में सबसे ज़्यादा होता है। तो अगर हम बात करें top five watermelon producing states in India, तो सबसे पहला स्थान आता है उत्तर प्रदेश का, जहाँ पे कि 21.91% प्रोडक्शन होता है। उसके बाद में आता है आंध्र प्रदेश का, जबकि उसमें 19.49% प्रोडक्शन होता है। उसके बाद आता है तमिलनाडु, कर्नाटक और उड़ीसा। तो ये वो स्टेट्स है जहाँ पे watermelon यानी कि तरबूज का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होता है इंडिया में। आइए अब बात करते हैं कि एक तरबूज में कितनी न्यूट्रिशंस और क्या उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू होती है। तो अगर आप एक कप तरबूज की स्लाइसेस लें जिसका वेट लगभग 150 ग्राम है, तो उसमें 46 कैलोरीज होती हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसका कैलोरी इंटेक काफ़ी कम है, तो ये लो कैलोरी फ्रूट है। इसमें 11.5 ग्राम कार्ब्स होते हैं, carbohydrates, 0.6 gram fibre, 9.4 gram sugar, 0.9 gram protein और 0.2 ग्राम फैट होता है। ये विटामिन्स और मिनरल्स में भी काफ़ी रिच होता है, जिस जैसे कि vitamin A, vitamin C, potassium and magnesium. अब हम बात करते हैं इसके बारे, इसकी बेनिफिट्स के बारे में विस्तार से। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो क्योंकि इसका जो वाटर इनटेक है वो बहुत ज़्यादा है, इसमें तरबूज में 92% वाटर होता है, तो ये आपकी बॉडी को हाइड्रेटेड रखती है। तो अगर कभी भी डिहाइड्रेशन या ऐसी तरीके की कोई समस्या से कोई जूझ रहा है और तरबूज अगर है तो वो तुरंत उसको हाइड्रेट कर सकता है आपकी बॉडी को। तो ये एक लो कैलोरी हाइड्रेटिंग ड्रिंक है, स्पेशली समर्स के लिए। दूसरी अगर हम बात करें इसके फ़ायदे की, तो ये एंटीऑक्सीडेंट्स में काफ़ी रिच है, जैसे कि इसमें कैरोटेनॉइड्स, कुकुरबिटासिन ई, लाइकोपीन, ये सारे जो एंटीऑक्सीडेंट्स हैं ये हमारी बॉडी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। अगर हम बात करें लाइकोपीन की, तो ये इसमें एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज़ होती है। कुकुरबिटासिन ई की बात करें तो उसमें जो है एंटी डायबिटिक प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं और ये हार्ट के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। तो इस तरीके से जो इसकी जो एंटीऑक्सीडेंट्स हैं ये हमारी बॉडी को कैंसर से बचाते हैं, फ्री रेडिकल्स से बचाते हैं, यूवी रेज से बचाते हैं। तो इनके कई सारे हमारी बॉडी के लिए फ़ायदे हैं। और अगर हम बात करें आगे इनके फ़ायदों की, तो ये हमारे हार्ट के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इसमें एक एमिनो एसिड होता है सिट्रुलिन, जो कि हमारी बॉडी में ब्लड प्रेशर को काफ़ी रेगुलेट करता है। और ये तो हम जानते हैं व्यूअर्स कि अगर हमारा ब्लड प्रेशर कंट्रोल में है तो वो हमारे हार्ट की हेल्थ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है और बहुत ही अच्छा हो जाता है अगर आपका ब्लड प्रेशर सही है। और उसकी वजह से जितनी भी आपको कार्डियोवास्कुलर अगर डिसीज़ें हैं, डिसीज़ हैं, जैसे कि हार्ट से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, तो वो उसके रिस्क जो है वो थोड़े कम हो जाते हैं। दूसरी अगर हम बात करें तो क्योंकि ये मिनरल्स में काफ़ी रिच होता है, जैसे कि मैग्नीशियम हो गया, इसमें एक और एंटीऑक्सीडेंट होता है बीटा क्रिप्टोजेंथीन, तो ये हमारी बॉडीज में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी होती है इस एंटीऑक्सीडेंट की, और ये हमारी बॉडी में जॉइंट्स की हेल्थ के लिए बहुत ही, जो जोड़ों का दर्द होता है लोगों को, आर्थराइटिस का प्रॉब्लम होता है, तो उससे भी ये आपको बचाता है।
और अगर बात करें इसके बेनिफिट्स की तो क्योंकि इसमें विटामिन ए होता है, विटामिन ए हमारी आइज़ की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है, ये हमने पहले भी बात की थी। तो जो तरबूज है वो हमारी आंखों को भी हेल्दी रखता है। जो लाइकोपीन एंटीऑक्सीडेंट है वो भी हमें आंखों की हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है। जो एज रिलेटेड मैक्यूलर डीजनरेशन, ये क्या होता है, इसमें आंखों में लोगों को एक एज के बाद में जैसे जैसे उम्र बढ़ती है तो धुंधला दिखना शुरू हो जाता है, कुछ कुछ को ब्लाइंडनेस की भी प्रॉब्लम हो जाती है, उनको दिखना बिल्कुल ही बंद हो जाता है। तो इस तरीके की अगर कोई दिक्कत है तो उसको भी watermelon, क्योंकि इसमें विटामिन ए होता है तो उसके रिस्क को थोड़ा सा कम करता है, या इसके जो प्रोग्रेशन है जितना जल्दी उसको थोड़ा सा डिले कर सकता है, इतना ये कर सकता है। और अगर हम बात करें तो क्योंकि विटामिन सी में काफ़ी रिच है तो ये हमारी इम्यूनिटी को काफ़ी बूस्ट करता है। विटामिन सी में रिच है तो हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा है, स्किन को हेल्दी रखता है, ग्लोइंग रखता है। तो ये इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। और अगर हम बात करें आगे इसके फ़ायदों की तो ये हमारी ब्रेन के हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है, क्योंकि ये एंटीऑक्सीडेंट्स में बहुत रिच है, इसमें विटामिन सी है। एक और इसमें एंटीऑक्सीडेंट होता है कोलिन, और वो हमारी बॉडी में क्या करता है कि ये हमारी मेमोरी की इम्प्रूवमेंट के लिए बहुत अच्छा होता है। और इसकी वजह से जो अल्जाइमर्स जो डिसीज़ होती है लोगों को, जिसमें वो भूल जाते हैं तुरंत और फिर उनको बार बार इस तरीके से अटैक्स आते हैं कि कभी वो भूल जाते हैं, कभी उन्हें चीज़ें याद आ जाती हैं, तो उस तरीके की डिसीज़ के लिए भी जो तरबूज है उसका सेवन बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो ये तो बात हो गई व्यूअर्स इसके फ़ायदों के बारे में। देखते हैं क्या इसका कोई नुकसान या किसी तरीके की सावधानी इसमें रखने की ज़रूरत है। तो एक ही चीज़ हम बोलेंगे कि इसमें क्योंकि इसका जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स है, ग्लाइसेमिक इंडेक्स ये बताता है कि उसको खाने के बाद कितना जल्दी वो आपका ब्लड शुगर बढ़ाता है। तो इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स काफ़ी हाई है, वो है 80। तो जो डायबिटिक पेशेंट्स हैं उन्हें तरबूज का सेवन बहुत ही लिमिटेड मात्रा में करना चाहिए, depending upon the sugar values. तो अगर वो उनकी शुगर वैल्यू बहुत ज़्यादा है तो उन्हें तरबूज का सेवन एकदम से नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो क्या करेगा, आपकी शुगर को और भी बढ़ा देगा। तो ये थोड़ा सा उन लोगों को ध्यान रखना है कि वो watermelon अगर खाते भी हैं तरबूज तो एक लिमिटेड अमाउंट में देख के अपना शुगर वैसे खाएं। तो यही एक सावधानी है। और एक एक चीज़ और का भी आप ध्यान रख सकते हैं कि तरबूज खाने के बाद में इमीडिएटली हमें पानी नहीं पीना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हैं। I think आज के वीडियो में हम इतनी ही बात करेंगे। तो thank you so much viewers हमारे साथ बने रहने के लिए। और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको शेयर करें बाकी लोगों के साथ। Thank you so much.